हैलो प्यारे बच्चों कैसे आप लोग आशा करता हूँ स्वस्थ होंगे सुरक्षित होंगे खूब मंदगा पढ़ाई कर रहोंगे हमारी क्या चले स्टेटिस्टिक्स की सिरीज लास्ट क्लास में हमने जाना थे मीन मीडियन मोड क्या होता है उसको पर हमने कुछ कुछ क्या होता है क्या है इस को सबसे पहले हम धेखने क्या हूं सबसे पहले हम देखेंगे क्या होता है क्या होता है हम कुछ्छ टट लो जेले अंड़ा कि एक क्लास बेग in the per on the जो marks आ रहे हूं है 5, 10, 5, 15 और 10 ये marks ठीक है एक class है उसमें 5 students है उन्होंने एक test दिया उनके marks है 5, 10, 5, 15, 10 इसे example को लेकर मैं आपको सारी चीज़े बताऊँगा तो मैं सबसे पहले क्या करूँगा मैं सबसे पहले निकाल देता हूं इनका mean अगर मुझे mean निकालना है तो mean कै कौन में number of observations तो अगर मैं इनका sum करता हूं तो 5, 5, 10, 10, 20, 8, 10, 30 और 15, 45 तो 45 बटे 5 करूँगा तो 5, 9, 45 कितना आगया mean mean आगया भाई मेरा 9 ठीक है ये क्या हो गया mean हो गया अब हम बात कर रहे है किसकी deviation की deviation का simple सा मतलब ये समझ लो कि mean से observation की value कितनी कम या ज़्याद है उस ये है 5, 10, फिर से 5, 15 और 10 अगर मैं deviation निकालना चाहूं तो deviation आप देख पाओगे कि deviation आ रहा है यहाँ पर deviation अगर मैं लिखना चाहूं तो ये mean से कितना कम है या कितना ज़्यादा है वो ही क्या हो जाएगा deviation हो जाएगा तो 5 इस mean 9 से कितना कम है चार कम है ये कितना ज़्यादा है एक ज़्यादा है ये कितना कम है चार कम है ये 6 ज़्यादा है और ये एक ज़्यादा है तो ये क्या हो गया भाई ये हो गया इनका deviation, deviation का simple सा मतलब ये हो गया कि जो data आपके पास है जो observations आपके पास है वो उनकी mean value से कितना कम या ज़ाद है वो ही उसका क्या क्या लाता है deviation क्या लाता है अब deviation आपको पता चलिगा आप हमें पता करना है कि mean deviation क्या होता है deviation आपको पता चलिगा deviation अगर मैं लिखना चाहूं तो इसको मैं denote करें ता हूं d से d i equals to हो जायागा x i minus x bar जहाँ पर ये d i x i x bar क्या है d i हो गया भाई तुम्हारे deviation x i हो गया जो आपके observations है और x bar क्या हो गया भाई mean हो गया ठीक है तो observation में से उनका mean subtract कर दोगे तो जो value आएगी वो आपका क्या बन जाएगा deviation हो जाएगा उसके बाद जो दूसरे चीज़ आपको सेखी है वो है भाई mean deviation क्या है वो है बच्चा mean deviation कि mean deviation कैसे निकलता है अब जैसा कि नाम में आ रहा है mean deviation तो deviation का mean आपको निकालना है mean निकालना आपको पता ही है तो mean deviation को लिख दे रहा हूं md equals to क्या हो जाएगा summation i equals to 1 to n यहाँ mode x i minus x bar upon me n ठीक है घबराने के उतने इतना जाधत tension लेने के उतने बस समझ लो कैसा आएगा exam में अगर formula लिखके देदेगे बताओ इनमें से कौन सा mean deviation का correct formula है तो आपको यह भी पता होना चाहिए बाकी mean deviation निकालना कैसा है वो आप देख लो कुछ नहीं अगर वो इसमें से आपसे mean deviation पूछ लेता mean deviation पूछ लेता तो आपको क्या करना है जो deviation आए हैं उनके sign को ignore कर दो यहाँ जो यह mode लगवा है ना mode का मतलब यह है कि आपको सिर्फ positive लेना है इन सब को add कर लो इन सब को क्या कर लो भाई add कर लो mean deviation में निकालना हूँ तो mean deviation कितना हो जाएगा भाई जो deviation आए हैं उनके sign को ignore करते हुए सब को add कर लो तो यह कितना हो जाए 4 और 5, 4, 9, 6, 15, 16 16 और बटे में कितना 1, 2, 3, 4, 5 16 by 5 जब मैं इसको divide करूँगा तो 3.2 मेरा क्या हो गया mean deviation होगे तो mean deviation निकालने का तरीका मैंने बता दिया mean deviation कैसे निकालोगे आप पहले deviation पता कर लो deviation आ गए उनमें जो sign है उनको ignore कर दो sign की कोई जरूत नहीं है उनको add कर लो और उसको number of observation से divide कर दो या number of deviation से divide कर दो वो आपका क्या जाएगा answer आ जाएगा mean deviation इस तरीके साब mean deviation निकाल सकते हो mean deviation अगर आपने निकाल लिया तो उसके बाद जो तीसरी चीज आती है वो आती है भाई variance तीसरी चीज जो आपसे पूछी जा सकती है समिशन का मतलब होता है सबका सम ठीक है समिशन i equals to 1 to n x i minus x bar का whole square और अपन में n simple सा मतलब यह है जो भी आपके पास deviation आए है उनके square करो और उनका arithmetic mean निकाल लो ठीक है जैसे यहाँ पर अगर मैं variance निकालना चाहूँ अगर मुझे इसमें variance निकालना है तो यहाँ पर आप deviation सबके निकाल चुके है जो आपको पास deviation आए है उनके square करो अगर मैं इनके square करता हूँ अगर मैं यहाँ पर इनके square करता हूँ तो square कितना हो जाएग भाई 4 का square 16 1 का 1 फिर 4 का 16 फिर 6 का 36 और फिर से 1 का 1 ही रहा ठीक है 16, 1, 16, 36 और 1 मैंने पूछा है variance तो variance कैसे निकाल दोगा आप जो deviation आए है उनके square का सम्ग यह क्या deviation ही तो हुआ observation minus mean x-bar का represent कर रहा है mean तो observation में से mean subtract करो जो deviation आए उसका square करो वो हमने यहाँ पर कर लिया इन सब को add कर लो 16 और 1, 17 16, 17, 16, 33 33 और 36 69, 69 plus 1 70, 70 upon me 5, 5 से इसको divide किया तो variance की value आपके पास आवी 14, तो इस तरीके सम variance निकाल सकते हैं variance अगर मैंचे निकालना पड़ेगा तो क्या करोगे mean निकालो, deviation निकालो जो deviation आए हैं, उनके square करो फिर उनको add करके number of terms से divide कर दो आपका variance आजाएगा variance निकालने के बाद आपसे जो चौती चीज पूछेगा, वो पूछ लेगा आपसे standard deviation बताओ, कि भाई साब standard deviation निकाल कर बताओ कितना होगा, कैसे निकाला जाएगा standard deviation कभी भी आपको निकालना हो, तो आप किस से निकालोगे variance से, जो variance आपके पास आया है, उसकी square root में positive value ले लो वो क्या आजाएगा, आपका variance आजाएगा जैसे यहाँ पर अगर मैं variance निकालना चाहूँ sorry, variance आ चुका है, अगर मुझे standard deviation निकालना है, तो standard deviation होगा, square root V, V मतलब यहाँ पर variance को represent कर रहा हूँ, मैं V से, तो standard deviation equals to under root V मतलब variance और variance कितना है 14, तो under root 14 आपका answer हो जाएगा, square root की मुझे सिर्फ कौनसी value लेनी है positive value लेनी है, square root से दो value आते है, negative positive, आपको कौनसी लेनी है, standard deviation में सिर्फ positive value ही consider करनी है तो आपका answer क्या होगा भई, standard deviation में under root 14 उसके बाद क्या पूछ लेगा वो, उसके बाद वो पूछ लेगा भई, यह को और चीज यह होगी, one, two, three, four और फिर five, जो पांच भी चीज आप से पूछ लेगा, वो पूछ लेगा भई, कि बताए coefficient of variation आप कैसे निखालेगे? कि coefficient of variation किस तरीके से निकाला जायेगा? वो हमें बता दो, तो coefficient of variation निकालने का simple सा तरीका है coefficient of variation आप निकालोगे coefficient of variation equals to होगा, standard deviation upon में mean और into 100, और यह हमेशा क्या होगा? percentage में होगा तो coefficient of variation निकालने का तरीका क्या है standard mean, sorry standard deviation upon mean into hundred percent आप का असर हो जाएगा जैसे इस ये example में अगर मैं बात करूँ, coefficient of variation अगर मैंने निकालना है, coefficient of variation क्या हो जाएगा भई, standard deviation, standard deviation कितना आया, under root 14, upon mean, mean कितना आया, 9 और into hundred, ये क्या होगा, percentage में होगा, आपका जो ही value आई ये, percentage में आपका coefficient of variation होगा, तो इस तरीके साथ आपने 5 चीजे सीखी, जो आपके एक्जाम में पूछी जा सकती है, deviation, mean deviation, variance, standard deviation और साथे साथ, coefficient of variation, चलिए अब आगे बढ़ते हैं, देखते हैं, अगर मैं data में कुछ change करता हूँ, तो उसे deviation पर mean deviation, variance, standard deviation पर क्या क्या effect पड़ेगा, वो देखते हैं, चलो ही, अब देखते हैं, अगर मैं इस data में कुछ changes करता हूँ, मतलब कोई एक value सब में add करता हूँ, सब में से subtract करता हूँ, या multiply या divide करता हूँ, तो इन चीजों पर क्या effect पड़ेगा, variance पर क्या effect पड़ेगा, या standard deviation पर क्या effect पड़ेगा, चलो ही, देखते हैं, जैसे मान लीजिए, मैंने सब में add किया 5, add 5 to each value, तो भी मेरे पास data है, उसमें सब में मैंने बरावर बरावर value 5 add कर दी, आप 5 add कर सकते हैं, 1 add कर सकते हैं, 2 add कर सकते हैं, जो आपका ले लिए, 5 ले लिए, ताकि आपके calculation भी थोड़ा easy है, तो मैं अगर सब में 5 add कर देता हूं, तो आप देखें क्या effect पड़ेगा, भी 5 add किया, तो यह हो गया 10, 15, फिर 10, फिर 20, और फिर 15, ठीक अभी, जो नया data बने गया मेरे पास, वो ये बने गया, अब अगर मैं mean की ब 28 और 10, 35, 35 और 25, 55 और 15, 70, तो 70 बटे 5, number of observation कितनी है, 5 है, 5 से जब मैं divide करूंगे तो कितना आया, 14, तो आपने देखा, कि भई, पिछली बार जो मेरा original data था, mean 9 था, जब मैंने सारे data में 5 5 add कर दिया, तो नया mean बना 14, जो कि पिछले से कितना जादा है, 5 जादा है, तो value को add कर जाता है, सारे data में, तो mean भी क्या होता है, उतना ही बढ़ जाता है, तो आपका mean कितना बढ़ गया, 5 बढ़ गया, ये चीज़ आपको याद रखनी है, कि अगर, जो मेरे पास data दिया गया है, जो observations दी गई है, अगर मैं उन सब में, एक same value add करता हूं, हर एक observation में, त अगर मैं mean deviation की बात करूँ, तो मुझे कैची है, मुझे चाहिए पहले deviation, अगर मैं deviation देखू यहापर, तो deviation में कितना, क्या effect पढ़ रहा है, कि भी deviation देख लो, mean कितना हो गया, mean हो गया मेरे पास 14, तो यहाँ पर deviation कितना होगा, ये 4 कम, ये 1 ज्यादा, और ये 4 कम, ये 6 ज् था, ठीक है, ये क्या होगे, इनके, deviation होगे, अब अगर मुझे mean deviation देखना है, तो यहाँ पर भी पहले देख लो, यहाँ पर deviation कितना है, यहाँ पर है, deviation minus 4, plus 1, plus, sorry, minus 4, plus 6, और, plus 4, ठीक है, तो आप देखो, आपने एक चीज अबसर्प करी, कि भी यहाँ क्या है, अगर मैं same value add करता हूँ, तो क्या deviation पर कोई effect पड़ा, जब deviation पर कोई effect नहीं पड़ा, deviation में कोई change नहीं हुआ है, आप समझगे कि भी deviation में, deviation जो है, उसमें कोई change नहीं हो रहा है, जब deviation में ही कोई change नहीं हुआ, हम mean deviation कैसे निकालते हैं, हम mean deviation निकालते हैं, जो भी हमारे पास deviations आए उनका sum करके number of deviation से divide कर देते हैं अब यहाँ पर जो मेरे पास deviation आये हैं वो जो पहले थे इस बार भी वो ही है जब deviation में कोई change नहीं है number of observations में, deviation में कोई change नहीं है तो यहाँ पर mean deviation में भी कोई change नहीं होगा mean deviation भी उतने का उतना ही रहेगा एक यह बात आप समझगे उसके बाद हम बात करते हैं भाई, variance की उसके बाद हम बात करेंगे variance की कि भी variance पर क्या effect पढ़ेगा variance के लिए देख लो अब variance कैसे निकालते हैं आप variance equals to होता है deviation का square upon में number of observations या number of deviation कुछ भी बोल दो दोनों चीज़े बरावर होती है यहाँ पर क्या deviation का square कर लो उनका sum कर लो summation लगा दो यहाँ पर यह I equals to 12 and summation का मतलब जो deviation से उनके square का sum करके number of observation से क्या कर दो divide कर दो तो यहाँ पर देख हुआ अब अगर मैं इनका square करके add करता हूँ और number of observation से divide करता हूँ तो क्या effect पढ़ेगा कुछ effect पढ़ने वाला है कुछ नहीं पढ़ने वाला है क्यों क्योंकि जो deviation है वो सेम है जो deviation पहले थे वो ही deviation इस बार है चाहें उनका square करो तो इस बार इस पर भी कोई फरक नहीं पढ़ेगा तो इस बार भी ये क्या रहेगा no change किसी तरीका के कोई change नहीं आएगा अब जब variance में कोई change नहीं है तो क्या standard deviation में कोई change आएगा standard deviation कैसे निकाल क्यों variance का square root करके जब भाई simple सी बात है variance में कोई change नहीं है अब दूसरी चीज़ देख लो आई ये तो होगई add करने की बात अब अगर मैं multiply कर देता हूँ multiply करने पर क्या effect पड़ेगा multiply by 2 मैंने कितने से multiply कर दे हैं इनको 2 से multiply कर दे हैं multiply by 2 each term हर एक term को हर एक observation को मैंने कितने से multiply किया भाई 2 से multiply किया जब आप 2 से multiply करोगे हर एक observation को तो ये data क्या बन जाएगा ये बन जाएगा 10 20 10 30 और ये 20 ठीक है ये बन गए मेरे पास net data अब अगर मैं mean पूछ हूँ आप से तो आप mean बोलोगे सर mean हम निकालते हैं sum of observation upon number of observation इन सब का sum करोगे 10 30, 40, 70, 90 और upon में 1, 2, 3, 4, 5 और 5 से इसको divide किया तो ये कितना आगया? 18 ठीक है तो mean कितना आगया? 18 अब आपने देखा कि mean पहले कितना था? mean पहले था 9 अब कितना हो गया? 18 अब ये mean भी कितना हो गया? डबल हो गया अगर आपने data को जितने से multiply किया है तो mean भी आपका क्या हो जाएगा? उतने times हो जाएगा यहाँ पर मैंने data को 2 से multiply किया था तो जो mean है जो mean है वो भी कितना हो गया? 2 times हो गया उसके बाद अगली चीज हमें क्या देखना है भाई? हमें देखना है कि deviation के बारे में अगर मैं deviation की यहाँ पर बात करूँ अगर मैं बात करता हूँ कि deviation में क्या effect पढ़ रहा है तो आप देखोगे आप देखोगे सर यह 10 से कितना हो गया? यह हो गया 8 ज्यादा ठीक है? स्वारी कितना कम है यह? यह 8 कम यह कितना ज्यादा? 2 ज्यादा यह कितना कम? यह भी 8 कम यह कितना ज्यादा? 12 ज्यादा और यह? 2 ज्यादा ठीक है? तो अब आपने देखा कि deviation जो है deviation भी सब double हो गया deviation पहले कितना था? 4, 1, 4, 6, 1 अब यहाँ पर कितना हो गया? 8, 2, 8, 12, 2 तो deviation जो है पिछली बार के मुकाबले क्या हो गया है? double हो गया तो आपने देखा जो deviation है अगर आप data को जितने से multiply करते हो तो mean भी उतने times हो जाता है उतने से number से multiply कर दोगे deviation भी उतने number से multiply हो जाएगा और उसके बाद अगर हम बात करूँगा यह हो गया deviation उसके बाद mean deviation MD, MD मतलब mean deviation mean deviation कैसे निकालते हैं? जो deviations है उनका sum कर दो mode लगा देता हूँ मैं यहाँ पर mode लगा ले न mode का मतलब मुझे sign ignore कर दे अगर वो negative है तो भी मुझे positive value लेनी है तो जो भी आपके deviations है उनका sum upon में number of deviations अब देखो जब deviation जो है double हो चुके है सारे deviation क्या होगे? double होगे ना यह double होगे सारे deviation जब deviation double होगे तो mean deviation भी क्या हो जाएगा? उतने से ही multiply हो जाएगा 2 से में इसको multiply कर दूँगा तो जो नया deviation बनेगा जो पहले था 3.2 उसका कितना हो जाएगा? 6.4 हो जाएगा देखो गए तो अब मैंने क्या बताया? कि जो mean deviation है वो भी क्या हो जाएगा? double हो जाएगा कितना हो जाएगा? 6.4 चाहे तो आप check करके देख लो कि mean deviation अगर मैं यहां से निकालना चाहूँ तो 8 और दू 10 10 और 8 अठारा 18 और 12 30 और 2 32 32 बते में 5 लिखूंगा और 5 को जब मैं 32 से डिवाइड करूंगा तो यह कितना हो जाएगा? 6.4 तो आप समझ गए अगर हर एक data टू टाइम्स हो गया अपान में 10 अब जब आपने deviation का square कर ले deviation पहले से डबल हो चुका है उसका भी square कर दोगे तो कुल मिलागर कितने times हो गया? 4 times हो गया जो आपका variance पहले था पहले variance कितना था? पहले था 14 इंटू अब कितना हो जाएगा? 2 का square अब यह जरूरी नहीं कि हमें इसा 2 ही हो हो सकता है वो 3 से multiply करे 4 से multiply करे तो आपको simple सी यह बात समझ दी है अगर मैं हर एक observation को किसी एक value से multiply करता हूँ तो जो variance है variance कितने time हो जाएगा? उस number के square times बढ़ जाएगा जैसे 14 था 14 को मैंने 2 square से multiply किया तो यह हो गया 56 तो आपने देखा इहाँ पर मैं generalize करके लिख देता हूँ अगर यह मैं multiply करता हूँ A से अगर मैंने multiply by A किया A से multiply करने पर जो deviation है वो भी multiply होगा A से जो mean deviation है वो भी multiply हो जाएगा A से mean deviation भी multiply हो जाएगा अगर variance की बात की जाएगा तो variance कितने से multiply हो जाएगा A square times हो जाएगा अब उसके बाद वचा मेरे पास standard deviation अब standard deviation पर क्या effect पड़ेगा आपको पता है standard deviation होता है variance का square root जब मैं इसका square root करूँगा तो यह कितना हो जाएगा A हो जाएगा तो जो standard deviation हो उसका two times हो जाएगा इस example में तो यहाँ पर standard deviation अगर under root 14 है तो यह कितना बन जाएगा 2 root 14 मन जाएगा और अगर मैं generalize करके लिखूँ तो मैं लिखूँगा अगर मैं किसी भी value से multiply करता हूँ तो जो standard deviation हो original का कितना हो जाएगा A times हो जाएगा तो इस तरीके से यह चीज़े आपको याद रहनी है कि अगर मैं कोई value add करता हूँ तो देखो कोई effect नहीं पढ़ रहा है mean जो है उतना add कर देंगे बाकि deviation, mean deviation, variance और standard deviation पर कोई effect नहीं पढ़ता है क्योंकि deviation भी change नहीं होता दूसरी बात अगर मैं किसी term से multiply करता हूँ, सारे observations को तो mean भी उतने times बढ़ जाएगा deviation भी उतने times हो जाएगा उतने से multiply, mean deviation भी उतने से multiply, variance क्या होगा variance का square हो जाएगा variance को कितने से multiply करेंगे जो value multiply करें उसके square से और standard deviation को भी उतने से multiply करके आप बता सकते हो चली अब हम पर क्या करेंगे, कुछ question करेंगे, जो आपके exam में आ चुके हैं या आ सकते हैं, चली आग बढ़ते हैं अब इसमें क्या भूला, find mean from the, find mean deviation from the mean तो पहले क्या करना पड़ेगा, हमें mean निकालना पड़ेगा अब mean कैसे निकालोगे, mean होता sum of observation upon number of observation तो इनका sum कर लो, sum कितना हो जाएगा 6, 7, 13 13 और 10, 23 23 और 12, 35 35 और 13, 48 48 और 4, 52, 52 और 8 कितना हो गए, 52 और 8 हो गए 60, और 60 में 20 आड़ किये तो 80, तो भाई, 80 को भाग करा मैंने, 8 से, तो ये mean आ गया अब आपको mean पता चले गया, तो आप division का पता कर सकता है तो division मतलब observation की value mean से कितनी कमिया जादा है, वो उसका division हो जाएगा, तो ये कितना कमिया जादा है 4, है ना, आपको sign से मतलब नहीं है जब भी आप mean division निकालोगे, तो sign को फोली जाओ, इग्नौरी कर तो sign लगाना तरवी नहीं है तो यहाँ पर ये 4, ये बनेगा 3, ये 0, ये 2, ये 3 जादा है ये 6 कम है, ये 2 कम है, और ये 10 जादा है ठीक है, तो इनका difference कितना है, 4, 3, 0, 2, 6, 6, sorry, 2, 3, 6, 2, 10 अब मुझे निकाला है, mean division, mean division कैसे निकालते हैं, division का sum कर लो जो भी division value है, उनका sum करके, number of observations से divide कर दो तो इनका sum कर दो, 4, 3, 7, 7, 7, 2, 9, 3, 12, 6, 18, 19, 20, और 10, 30 और 30 को भाग करना है, मुझे कितने से भाई? 30 को भाग करना है, मुझे 8 से तो 8 से divide करोगे, तो 2, 4, 8, और 2 से यह गया 15 बार, तो 15 बटे 4, और इसको divide करोगे, तो 4, 3, 12, फिर कितना बचेगा, 4, 7, 4, 5, 0, तो आपका जो mean division आया, वो कितना आया, 3.75, इस तरीके सा आप क्या करोगे, पहले mean निकालोगे, तो देखो कि observation की value कितनी कम है, या कितनी ज्यादा है, उनका sum करके number of observation से divide कर दो, तो mean division आप निकाल पाओगे, अब देखो, अगला question क्या करा, find variance and standard deviation, आपको variance बताना है और standard deviation बताना है, अगर standard deviation बताना है, तो पहले variance पता करना पड़ेगा, variance पता करना है तो आपको deviation पता करना पड़ेगा, और deviation पता करना है तो आपको mean पता करना पड़ेगा, तो सबसे पहला काम है भाई, mean निकालने का, mean निकालना आपको बार बार में बता रहा हूँ, sum of observation upon number of observation, तो इनका sum कर लो, कितना हो गया, 8, 12, 20, 20, 13, 33, 33, 15, 48, 48, 42, कितना हो गया भाई, 70, और 70 को भाग करना है कितना है, 2, 4, 5, 5 से, 5 से भाग करना है तो कितना बन गया, यह 14 बन गया, 14 आगया, 14 मीन हो गया, तो आप deviation निकाल सकते हो, जो deviation कितना हो जाएगा, deviation यहाँ पर कितना difference, 6 का, यहाँ दो का, यहाँ एक का, यहाँ एक का, और यहाँ पर 8 का difference हो गया, mean और values के बीच में, आपको बताना है variance, variance निकालना मैंने बताया, variance कैसे निकालते हैं, जो deviation आया है, उनके square का sum करके, यह number of observation से divide कर दो, आप variance हो बता दोगे, फटा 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 आसानी से, तो भाई, variation हो जाएगा, पहले इनके square कर लो, 36 plus 4, plus 1, plus 1, plus 64, और बटे में, कितने हैं यह 5, अब इसको जब मैं आड़ करूँगा, 36, 4, 41, 42, 42, और यह आपका 4 कितना हो गया, 42 और 4, 46, 46 और 60, और 106 को मुझे कितने से भाग करना है, 5 से, तो जब भाग करूँगा, तो यह हो जाएगा, 21.2 आपका answer हो गया, ठीक है भाई, कितना हो गया, 21.2, यह क्या है आपका variance, कितना आगया, 21.2, अब आपसे क्या भी standard deviation निकालना हो, तो क्या होता है, standard deviation होता है, under root variance, तो under root 21.2 आपका क्या हो गया, भाई, standard deviation हो गया, इस तरीके साब variance और standard deviation बता सकते हो, अब अगले question की तरफ बढ़ते हैं, अगला question क्या अगर है, the sum of squares of deviation for 10 observations taken from there mean 50 is 250, ठीक है, तो question में उसने क्या बोला है, अपनी तरफ से उसने पहले दे दिया कि भी जो deviation आ रहे है, mean के comparison में जो observation की value कम या ज्यादा है, वो ही deviation है, उनके squares का sum आपको दिया गया है, 250, उनके squares का sum आपको 250 दिया गया है, यह तो बोला, उसने the sum of squares of deviation for 10 observations, 10 observations है, यानि n की value 10 हो गई, और जो observations है, उनका mean, mean कितना है, 50 है, mean आपको 50 दे रखा है, mean 50 दिया है, इस mean से value कितनी कम या ज्यादा है, वो deviation हो जया, उन deviation के squares का sum 20 हो है, तो आपको क्या बताना है, आपको बताना है, coefficient of variation, अगर मैं निकालना चाहूं, तो कैसे निकालूंगा, standard deviation, upon में mean और into 100 करके, अब भाई तो मुझे मालूम है, 50 है, लेकिन standard deviation अब variance कैसे निकालते हैं, variance निकालते हैं, जो deviation है, उनके squares का sum divided by number of observation, तो यहाँ पर कितने है square का sum, 50 है, sorry, 250 है, 250 को number of observation, 10 से divide करो, जब 10 से divide करूंगा, तो यह कितना बचेगा variance, 25, 25 का भी square root करना है, और वो भी positive value लेनी है, तो वो कितने हो गई, 5, तो standard deviation मनगा भाई, आपका 5, अब आपको दोनों value मालूम है, standard deviation 5 है, mean 50 है, COV यानि coefficient of variation आपको बताना है, तो 5 बटे 50 गुणा में 100, तो 5 से यह 10 बार, 10 से यह 10 बार, तो आपका coefficient of variation आगे मेरे भाई, 10% यह आपका answer हो गया, समझ पाए बात को, बिल्कुल समझ पाएंगे, बहुत आसान चीज है, आग बच्चों, standard deviation, if the standard deviation of a set of observation is 8, उसने standard deviation दिया, हमें कुछ data है, उसका जो standard deviation भाई साब, वो 8 हमें दे दिया, फिर क्या बोलता है, if each observation is divided by minus 2, अब वो क्या कर रहा है, minus 2 से हर एक observation को divide कर रहा है, अब मैं इस चीज को ऐसे भी तो बोल सकता हूँ, कि अगर वो minus 2 से divide कर रहा है, इस बात का मतलब वो 1 upon 2 से multiply कर रहा है, इस बात का यही तो मतलब होगी, अगर मैं बोलूँ कि हम 4 को 2 से divide कर रहा हूँ, तो मैं क्या लेख हूँ, मैं 4 upon 2, या फिर इस चीज को मैं ऐसे भी तो बोल सकता हूँ, कि हम 4 को multiply कर रहा हूँ 1 by 2 से, तो यह कितना मैं रहा है, sorry, 4 by 2 यही तो बात हुई, अगर वो बोल रहा है कि minus 2 से divide कर रहा हूँ, तो आप इसको उल्टा कर लो, कोई minus 1 upon 2 से वो multiply कर रहा है, तो अब देख लो, if each observation is divided by minus 2, तो मैं इस चीज को उल्टा कर लेता हूँ भी, multiply by minus 1 by 2, इसको ऐसे लिख लो, तो अब हम से क्या पूत रहा है, the standard deviation of the new batch of observation, अभी मैंने आपको बताया कि भाई, अगर किसी एक same value से सारी observations को multiply किया जाता है, तो क्या-क्या effect पढ़ता है, variance उसके square times हो जाता है, और जो standard deviation है, जितनी value है, उसी से multiply कर दो, तो नया जो standard deviation बनेगा, नय data का जो standard deviation बनेगा, वो कितना हो जाएगा, 8 into minus 1 by 2, उस value से म multiply कर दो, जिससे मैंने सारा data multiply किया है, उसी से आप standard deviation को multiply करो, तो 2, 4, जा 8, तो कितना आ गया ये, minus 4 आपका standard deviation हो गया, इस तरीके साप easy-easy question कर पाएंगे, आगे बढ़ते हैं, और देखते हैं, दो question, चलिए, दो question और देखते हैं, फिर हम अपनी class को आज खतम करेंगे, क् each observation is multiplied by 2, thus the variance of the new set of observation will be, बता सकते हैं, आपको बता ही रखा है, अगर data को, सारी observations को, a से multiply करता हूँ, तो variance क्या हो जाएगा, पहले से a square times हो जाएगा, अब यहाँ पर variance उसने पहले दे रखा है, मुझे 5 है, और उसने multiply कितने से किया है, 2 से किया है, तो new variance कितना बन जाएगा नया data का variance, 2 का square into 5, तो दो दो नी, 4, पंजे 20, यही आपका क्या हो गया, नया variance हो गया, अब अगला question और देख लो भई, जो चीज में आपको बता रहा था, वो आप से exam में अगर यह भी पूछ सकता, आप जो deviation है, deviation है, आप दो value से measure करते हो, कि भी mean से value कितनी ज्यादा या कम है, या फिर median से भी देख सकते हो, कि median से observation कितनी ज्यादा या कम है, तो वो deviation कहलाता है, तो यहाँ यह वाले जो question है, वो median वाले पर depend है, क्या कहरा है, find mean deviation about median, वो किस से पूछ रहा है, आप से median से बताओ, कि median से mean deviation कितना है, अगर यहाँ पर यह नहीं लिखता, तो मैं direct mean निकालता है, उससे value को कम है ज्यादा, चेक करता है, वहाँ से mean deviation निकालता है, लेकिन उसने यहाँ पर मुझसे बोलाया है, कि median से check करो, median से deviation चेक करो, और बताओ, कि mean deviation कितना होगा, तो अब यहाँ पर आप कर सकते हो, median निकालना पड़ेगा पहले मुझे, median निकालना आप को पता है, median क्या होता है, middle term पर कौन से value आ रही है, तो इस data में, देखो, middle value कौन से होगी, कितनी value है, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, साथ है, यानि के order number है, तो साथ पलस एक, आठ, और आठ का था, चार, यानि fourth place पर कौन से value आ रही है, fourth place पर कव, जब मैं उसको ascending order में arrange करता हूँ, जब मैं ascending order में arrange करूँगा, तो यह first, second, third, अगर आपको median पता चल चुका है, तो आप इसके compare कराओ, observation कितनी कम है, या ज़्यादा हो ही division हो जाएगा, अगर मैं इसको देखूँ, तो यहाँ पर यह कितना ज्यादा, 40, यह कितना कम, 150, यह कितना कम, 90, यह कितना कम, 60, यह तो हो गया, 0, यह कितना हो गया, 0, फिर उसके बाद, यह कितना ज्यादा है, 10, और यह कितना ज्यादा है, 20, अब हम mean deviation, आसानी से बता सकते हैं, mean deviation क्या हो जाएगा, deviation का sum, बटे number of observation, तो इनका sum कर लो, 40, 1,5, 190, 280, 340, 350, 370, तो 370, और बटे में कितना ही, यह 7, 370, बटे में 7, यह आपका हो गया, 7, 35, और 7, 2, 14, और बचे कितना अच्छा है, तो 7, 8, 56, 52.8 के आसपास आपका क्या हो जाएगा, answer हो जाएगा, इस तरीके से आप mean deviation निकाल सकते हैं, अगर वो median के about बोलता है, अगर वो नहीं बोलता है, तो आप किसके about निकालोगे, mean के about ही निकालोगे, तो आप आज की क्लास में हमने जाना भी deviation क्या होता है, mean deviation क्या होता है, variance क्या होता है, standard deviation और coefficient of variation के बारे में जाना, उसके उपर हमने कुछ सवाल किये, आप और ज्यादा practice कीजिए, कोई doubt हो तो comment section में लिखकर बताइए, मिलते हैं अगली क्लास में, तब त